जय हिंद दोस्तों, NCERT class twelfth history यानी Themes History के डिस्कशन में आपका स्वागत है। हम डिस्कस कर रहे हैं थीम फाइव को, और जो जितने भी यात्री आए हैं यानी जो ट्रेवलर्स आए हैं भारत में, खास करके मध्यकालीन भारत में, यानी दस से लेकर सत्रहवीं शताब्दी तक, इनके यात्रा वृत्तांतों से यानी इन्होंने जो ट्रेवलॉग्स लिखा और इंडियन सोसाइटी को किस रूप में देखा, हम इन चीज़ों को डिस्कस कर रहे हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग हमारा ये लेक्चर है और लास्ट टू लेक्चर्स में हमने काफ़ी कुछ डिस्कस भी किया है इससे संबंधित। जैसे सबसे पहले हमने विजयनगर एम्पायर पर बात की और इसके बाद अल बरूनी पर। और जैसा कि हमें पता है अल बरूनी ने बुक लिखी किताबुल हिंद, जो कि काफ़ी प्रसिद्ध पुस्तक है, अरबी भाषा में लिखी गई है, आपको ध्यान रखना है, फारसी भाषा में ये नहीं है। और इसके बाद हमने और भी काफ़ी कुछ डिस्कस किया, जैसे काफ़ी सारा ट्रांसलेशन का कार्य भी अल बरूनी के द्वारा किया गया, जिसमें पतंजलि के कार्य भी शामिल हैं। ये चीज़ एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा रेलेवेंट है, पूछी भी गई है और इस तरीके से और भी कई सारे सवाल पूछे गए हैं। जैसे सिविल सर्विसेज में ही पूछा गया, ध्यान होगा आपको, जिसमें लास्ट ईयर ही पूछा गया था, अकबर से संबंधित वो सवाल था कि किनके टाइम पे ट्रांसलेशन का एक वर्क था और वो किनके दरबार से संबंधित था। तो इस तरीके से ये चीज़ें इंपॉर्टेंट बन जाती हैं। और इसके बाद हमने अल बरूनी की पुस्तक किताबुल हिंद पर बात की, जो कि अरबी में लिखी गई है। और इसके बाद इब्न बतूता की जो बुक है रिहला, ये भी हमने डिस्कस किया। तीसरे लेक्चर्स में, इस चैप्टर के तीसरे लेक्चर में भी हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया था, और जैसे हमने इब्न बतूता के फुट स्टेप्स और भी जो यात्री आए हैं उन पर डिस्कशन किया, और बर्नियर पर बात की, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बर्नियर पर डिस्कशन, because Bernier से काफ़ी सारे सवाल आए हैं। और इसी तरीके से हमने अल बरूनी ने किस तरीके से कास्ट सिस्टम को डिफाइन किया, और इब्न बतूता और बाकी सारी चीज़ें कि किस तरीके से अनफेमिलियर चीज़ों पर भी उनका एक्साइटमेंट रहा। और इसके बाद हमने इब्न बतूता और इंडियन सिटीज़ पर डिस्कस किया, और एट the end हमने बात करी कि किस तरीके से बर्नियर ने बताया कि इंडिया की जो सोसाइटी है इनमें कुछ लोग जो हैं ये बहुत ही ज़्यादा अमीर हैं और कुछ लोग यानी मैक्सिमम जनता बहुत ही गरीब है, मिडिल क्लास एग्जिस्ट ही नहीं करता है। और ये काफ़ी बड़ा क्रिटिसिज्म भी था एक रूप में, because आगे हम देखेंगे कि बर्नियर इवन वार्न करते हैं यूरोप के राजाओं को कि वो मुगल तरीके को ना एडॉप्ट करें। तो ये बात इंपॉर्टेंट है, बर्नियर का एक काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है कि मिडिल क्लास जो है ये एग्जिस्ट नहीं करती है इंडिया में। देखिए बॉक्सेस काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं और हमने लास्ट थ्री लेक्चर्स में देखा भी किस तरीके से काफ़ी सारे सोर्सेज से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन UPSC के द्वारा पूछे गए हैं, तो ये इंपॉर्टेंट है। और सोर्स ट्वेल्व की हम बात करते हैं तो देखिए बर्नियर के बारे में जैसा कि हमने डिस्कस किया कि बर्नियर ने यूरोप के राजाओं को भी वार्निंग दी है एक तरीके से कि वो इंडिया के मॉडल को अडॉप्ट ना करें, because वो इंडिया के मॉडल से काफ़ी ज़्यादा आश्चर्य भी हैं और दुखी भी हैं। आश्चर्य इस सेंस में कि जो मुगल, मुगल क्लास है या जो नोबल नोबल्स हैं ये काफ़ी हाई स्टैंडर्ड की लिविंग जी रहे हैं और काफ़ी मेजोरिटी में जो जनता है ये काफ़ी गरीबी में अपना जीवन बिता रही है।
तो आइए हम क्विकली कवर कर लेते हैं इस चीज़ को। देखिए बर्नियर ने क्या कहा, बर्नियर ने ये कहा कि इनका जो किंगडम है ये far from being very well cultivated and peopled, so well built, so rich, so polite and flourishing as we see them. तो ये बात बहुत यूनिक है। और इसके बाद इन्होंने यह भी बताया कि जो हमारे जो राजा हैं ये अदरवाइज रिच हैं, पावरफुल हैं, और uh, हमें ये भी एक तरीके से शपथ लेनी चाहिए कि ये जो है बहुत ज़्यादा बेटर है, रॉयली सर्व किए गए हैं और ये राजा भी बनने वाले हैं, लेकिन बहुत ही जल्द किनके, तो डेजर्ट्स और सॉलिट्यूड्स ऑफ बेगर्स के, यानी एक तरीके से गरीबों के और बारबेरियंस के। और जो यह भी ये बता रहे हैं जिस तरीके से मैं मुगल को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ उसी तरीके से इनका भी हाल होने वाला है अगर अभी सतर्कता ना बरती गई तो। सो, ये डायरेक्ट सवाल आपसे पूछा जाता है कि बताइए किस यात्री ने मुगल किंग्स को king of beggars and barbarians कहा है, तो इसका आंसर होगा ऑब्वियसली बर्नियर। और इसके बाद अगर हम बात करें कि सिटीज़ और टाउन्स को उन्होंने किस तरीके से डिफाइन किया है, तो सिटीज़ और टाउन्स के बारे में उन्होंने कहा है कि बिल्कुल रून्ड है, कॉन्टामिनेटेड है, यानी काफ़ी ज़्यादा प्रदूषित हैं ईल एयर से, और इनके जो फील्ड्स हैं ओवर स्प्रेड हैं बुशेज के साथ, यानी काफ़ी सारी झाड़ियाँ हैं और मतलब एक तरीके से भर भर के क्रिटिसिज्म किया गया इनके द्वारा। और जैसा कि हमें पता है कि बर्नियर ने इन सभी चीज़ों के लिए जिम्मेवार ठहराया है क्रोन ओनरशिप ऑफ लैंड को। इसका क्या मतलब है समझते हैं। देखिए क्रोन ओनरशिप ऑफ लैंड का मतलब ये है कि जो ओनरशिप है लैंड की ये राजा के हाथों में है। तो वो रीज़न हमने डिस्कस भी किया था लास्ट के लेक्चर में, उम्मीद है आपने लास्ट का लेक्चर जरूर देखा होगा। और इसमें बर्नियर के द्वारा ये माना जा रहा है कि सारे जो लैंड्स हैं उस पर मालिकाना हक किनका है, किंग का है। और ये एक रीज़न बन रहा है कि लोग जो है वो अपने खेतों में अपने लैंड में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है। लेकिन एक बात जैसा कि मैंने आपको बताया कि जितने भी यात्री हैं उनकी सारी बातें हमें आ, मतलब डायरेक्टली एक्सेप्ट नहीं करनी चाहिए, बल्कि हमें इन चीज़ों को दूसरे एंगल से भी एनालाइज करना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल, कोई भी मुगल ऑफिशियल डॉक्यूमेंट जो है ये नहीं बताता है कि स्टेट जो है ये इकलौता ओनर था लैंड का। फॉर एग्जाम्पल अगर हम अबुल फजल की बात करें, अबुल फजल काफ़ी रेनाउंड ऑथर अकबर के टाइम पे और अकबरनामा, आईन अकबरी काफ़ी सारी पुस्तकों के लेखक हैं। तो सिक्सटीन सेंचुरी में इन्होंने क्या बताया है कि जो लैंड रेवेन्यू है ये एक तरीके से सोवरेंटी के रूमिनरेशन के जैसा कार्य कर रहा है। यानी सिंपल सी बात है कि जो किंग है वो प्रोटेक्ट कर रहे हैं अपने सब्जेक्ट्स को, तो इसके बदले में ये एक क्लेम है। तो ही provided rather rather than as rent on land that he owned. तो एक तरीके से ये रेंट के जैसा काम कर रहा है। और यह भी पॉसिबल रहा हो कि जो यूरोपियन ट्रेवलर्स हैं इन्होंने इन रेंट को ही एक लैंड रेवेन्यू के रूप में देखा और एक तरीके से इन्हें लगा कि जो लैंड है इस पे मालिकाना हक है किंग का। लेकिन ये एक्चुअली रेंट या इवन एक लैंड टैक्स के रूप में भी नहीं था, बल्कि क्रॉप्स पर ही टैक्स लगाए जाते थे। जैसे कि हमने ये कवर भी किया है कि क्रॉप्स पर अलग-अलग तरीके से टैक्स लगाए जाते थे। जैसे अगर हम अकबर के टाइम पे बात करें तो दहसाला सिस्टम जो है ये काफ़ी ज़्यादा प्रसिद्ध था।
तो ऑब्वियसली बात है बर्नियर की बातों में बहुत ज़्यादा एग्जैजरेशन है, लेकिन देखिए जैसा कि मैंने बताया बर्नियर की किताबें बहुत ज़्यादा प्रसिद्ध हुई यूरोप में और काफ़ी सारे लोगों ने इस चीज़ को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सच भी माना। जैसे अगर वेस्टर्न थ्योरिस्ट की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुए बर्नियर के डिस्क्रिप्शन को लेकर के। इवन मॉन्टेस्क्यू जो कि काफ़ी फेमस फ्रेंच फिलोसोफर हैं, इन्होंने भी अपने अकाउंट्स में इस जो ओरिएंटल डेस्पोटिज्म की आइडिया है, ओरिएंटल, ओरिएंटल का मतलब है रिलेटेड विथ ईस्ट और डेस्पोटिज्म का मतलब एक डेस्पोट किंग की बात की जा रही है। तो इनके अकॉर्डिंग क्या है कि जो एशिया है इनके रूलर्स एब्सोल्यूट अथॉरिटी को एंजॉय करते हैं अपने सब्जेक्ट के ऊपर, यानी राजा के पास कंप्लीट अथॉरिटी है अपने जनता के ऊपर। और यही बात है, और ये रीज़न भी ये मान करके चलते हैं, जैसे मॉन्टेस्क्यू का भी इवन मानना था कि जो ईस्ट है यानी जो एशिया है इनमें सब्जुगेशन और पॉवर्टी का मेजर रीज़न यही है कि एब्सोल्यूट अथॉरिटी है राजा के पास। क्यों? क्योंकि जो सारा का सारा लैंड है ये संबंध रखता है, यानी ये राजा का है और प्राइवेट प्रॉपर्टी एग्जिस्ट ही नहीं करती। तो ऑब्वियस सी बात है फिर ऐसे में क्या होगा, सभी लोग केवल राजा और उनके नोबल्स को छोड़ के बहुत ही मुश्किल से सर्वाइव कर पाएंगे। बट अगेन मैं आपको बता रहा हूँ ये चीज़ें हम हंड्रेड परसेंट सही मान करके नहीं चल सकते, क्योंकि कोई भी ऑफिशियल अकाउंट उस समय का, खास करके जो ऑफिशियल डॉक्यूमेंट्स है मुगल दरबार से संबंधित, वो इस चीज़ को क्लेम नहीं करते हैं। तो ट्रेवलर्स के पर्सपेक्टिव से हम सोसाइटी को समझ रहे हैं तो केवल उसी रूप में आप इस चीज़ को समझें, क्योंकि, अ, अगर हम तथ्यों की बात करेंगे तो फिर ये चीज़ें कहीं ना कहीं, अ, हंड्रेड परसेंट मान्य नहीं होंगी। अब बर्नियर के जो स्रोत हैं यानी जो उन्होंने लिखा उसका प्रभाव आगे तक भी पड़ा। इवन अगर कार्ल मार्क्स की भी बात करें तो कार्ल मार्क्स ने भी ये बात, म, की पुष्टि करी कि जो इंडिया है या बाकी हम अन्य एशियन कंट्रीज़ की बात करें तो कॉलोनियलिज्म से पहले क्या था कि जो भी सरप्लस होता था यानी खाने के बाद जो फसलें बच जाती थीं वो स्टेट के द्वारा यानी वो किंग के द्वारा ले लिया जाता था। इससे क्या हुआ, इससे एक ऐसे सोसाइटी इमर्ज हुई जिनमें large number of autonomous egalitarian village communities देखने को मिली। तो ये एक तरीके से स्टेगनेंट सिस्टम बन गई थी, क्योंकि जब तक सरप्लस, अ, चीज़ें उन, उन तक पहुंचती हैं तब तक कोई दिक्कत नहीं थी, अदरवाइज़ फिर काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता था रूरल पीपल्स को। सो अगेन हम इस बात का खंडन करेंगे, क्यों? क्योंकि हमें पता है कि मुगल टाइम पे इवन सिक्सटीन सेंचुरी या सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी की हम बात करें तो वहाँ पे भी काफ़ी सारे सोशल और इकोनॉमिक डिफरेंसेस थे, ऑब्वियसली एग्जिस्ट करते थे ये। जैसे बर्नियर ने क्या कहा, बर्नियर ने ये कहा एक तरफ तो राजा लोग हैं जो काफ़ी अमीर है, दूसरी तरफ बिल्कुल ही गरीब जनता है जिनके पास मुश्किल से खाने के लिए है। इवन जो पेलसार्ट है, अभी हमने देखा था लास्ट के लेक्चर में कि पेलसार्ट का ये कहना था कि बहुत ही कम बचता है, बहुत मुश्किल से ये अपना पेट भर पाते हैं।
हाँ, ये लाइन हमने पढ़ी थी पेलसार्ट की कि इतना पीजेंट से छीन लिया जा रहा है कि उनके पास सूखी रोटी भी मुश्किल से बच रही है अपने पेट को भरने के लिए। तो इस लेवल का एजिग्रेशन देखने को मिलता है। हालांकि कुछ बातें सही भी है, बट एक एक दो इंस्टेंस के आधार पर आप कंप्लीट सोसाइटी के बारे में इस तरीके की बातें कहना अतिशयोक्ति होगा, यानी ज़रूरत से ज़्यादा होगा। क्योंकि अगर हम रूरल सोसाइटी की भी बात करें उस टाइम पे तो उसमें भी काफ़ी सारे इकोनॉमिक डिफ्रेंसिएशन थे ही। क्यों? एक तरफ तो बड़े ज़मींदार थे जिनके पास काफ़ी सारी ज़मीनें होती थी और कुछ लोगों को हायर करके जो लैंडलेस लेबरर हैं जिनके पास खुद की ज़मीनें नहीं हैं और जिनका जो सोशल स्टेटस है ये भी वीक है, तो उन लोगों के द्वारा भी यहाँ पे खेतों में काम करवाया जा रहा था। तो बर्नियर ने जो कहा कि बिल्कुल आ, कोई एग्जिस्ट ही नहीं करता मिडिल क्लास, तो ये बात यहाँ पे इस तरीके से गलत देखने को मिल रही है। तो वही बात है यहाँ पे कि जो बिग पीजेंट है यानी जो बड़े किसान हैं ये हायर कर रहे हैं लेबर को और कमोडिटी प्रोडक्शन में ये एंगेज कर रहे हैं स्मॉलर पीजेंट्स को। अब देखिए बर्नियर ने बातें लिख तो दी, बट उन बातों को आ, कोई मजबूत आधार के आ, मजबूत आधार के तहत प्रूफ नहीं कर पा रहे हैं। कैसे? देखिए एक तरफ बर्नियर ने क्या कहा, बर्नियर ने ये कहा कि जो आर्टिसन है या जो पीजेंट्स हैं इनके पास तो कुछ बच ही नहीं रहा है, क्योंकि जो भी सरप्लस है ये तो राजा के पास जा रहा है। तो बर्नियर ने यह बात कही कि जो मुगल स्टेट है ये बिल्कुल टायरेनिकल है और उनका जो डिस्क्रिप्शन है ये तो बताता है, लेकिन यहाँ पर एक तरीके से कॉम्प्लेक्स सोशल रियलिटी देखने को मिल रही है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि बर्नियर ने एक साइड पे कहा कि जो आर्टिशन है यानी जो हाथ से चीज़ें बना रहे हैं और उनको उनके पास कोई इंसेंटिव है ही नहीं कि वो अपने मैन्युफैक्चरिंग में क्वालिटी को इम्प्रूव करें। क्यों? क्योंकि जो भी प्रॉफिट उन्हें हो रहा है ये तो स्टेट के द्वारा ले लिया जा रहा है, तो ये बात है। लेकिन और हाँ, ये बात भी इन्होंने कही कि इस तरीके से जो मैन्युफैक्चरिंग है ये बिल्कुल डिक्लाइन पर है और बिल्कुल ध्वस्त होने के कगार पर है। लेकिन उसी टाइम पे उन्होंने यह भी कहा कि जो वर्ल्ड में प्रीसियस मेटल्स का फ्लो है ये इंडिया से हो रहा है, यानी इंडिया के लोग काफ़ी आगे हैं, आर्टिशन काफ़ी अमीर हो रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारा जो एक्सपोर्ट है ये इंडिया से देखने को मिल रहा है और जो मैन्युफैक्चरिंग है ये एक्सपोर्ट की जा रही है और इसके बदले में क्या आ रहा है, गोल्ड और सिल्वर पहुंच रहा है भारत। तो ये बहुत बड़ी बात है एक तरीके से। और इन्होंने यह भी कहा कि एक प्रॉस्पेरस मर्चेंट कम्युनिटी भी एग्जिस्ट करती हैं और जिनका व्यापार काफ़ी दूर तक है। तो एक बात, एक तरफ तो इन्होंने ये कहा कि आर्टिशन के पास आर्टिशन के पास कोई इंसेंटिव नहीं है अपने मैन्युफैक्चरिंग में इंप्रूव करने के लिए। दूसरी तरफ इन्होंने यह भी कहा कि इंडिया के जो आर्टिशन है ये गोल्ड और सिल्वर के बदले में व्यापार कर रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा मुनाफा देखने को मिल रहा है। अब देखिए यही नहीं, बर्नियर ने एक तरफ कहा कि जैसा कि हमने देखा बुशेस वगैरह है, और वहीं दूसरी ओर यह भी बताते हैं कि जो vast vast tract of country है इनमें काफ़ी बड़ा जो पोर्शन है ये फर्टाइल है, बहुत ज़्यादा फर्टाइल है। और ये बंगाल की बात कर रहे हैं। इवन इन्होंने यह भी कहा कि बंगाल जो है ये केवल बंगाल ही इजिप्ट को सरपास करता है, केवल राइस के प्रोडक्शन में नहीं बल्कि राइस, कॉर्न और बाकी सारी ज़रूरत वाली चीज़ों में भी। तो एक तरीके से ये लोहा मान रहे हैं बंगाल का, और डेफिनेटली ये बात ट्रू ही है, because उस टाइम पर अगर हम देखें तो फसलों से बहुत ज़्यादा प्रोडक्शन होता था और ये चीज़ केवल इन्होंने नहीं कही है बल्कि अन्य यात्रियों ने भी इस बात को, इस बात की पुष्टि करी है।
अब केवल खाने की कमोडिटीज़ ही नहीं बल्कि अन्य चीज़ें जैसे सिल्क, कॉटन, इंडिगो, बहुत सारी चीज़ों के प्रोडक्शन में बंगाल काफ़ी आगे है। नाउ हम बात करने वाले हैं सोर्स 14 की, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो देखिए बर्नियर ने क्या कहा है इंपीरियल कारखाना के बारे में। तो बर्नियर एकलौते हिस्टोरियन होंगे जिन्होंने काफ़ी डिटेल्ड अकाउंट पर बात करी है इंपीरियल कारखाना यानी वर्कशॉप पर। अब ये क्या होते थे, इंपीरियल कारखाना का क्या मतलब है? तो देखिए काफ़ी बड़े-बड़े जो हॉल्स हैं ये लार्ज हॉल्स देखने को मिलते हैं काफ़ी सारे प्लेसेस में, और जिन्हें कारखाना या वर्कशॉप कहा जाता था। और ये किन के लिए होता था? तो आर्टिसंस के लिए होता था। एक हॉल में जो एम्ब्रॉयडर्स हैं यानी जो हाथ से जो कढ़ाई वगैरह चीज़ें होती हैं, ये एम्ब्रॉयडरी का वर्क करते हैं। और इसके बाद दूसरे में आप देखें तो गोल्ड स्मिथ वगैरह हैं जो गोल्ड स्मिथ से संबंधित चीज़ें हैं। और इसके अलावा थर्ड में क्या है, पेंटर है। मतलब कुल मिलाकर के आर्टिसंस का ही ये कंप्लीट वर्कशॉप देखने को मिलता है। और ये जो आर्टिसंस हैं ये सुबह कारखाना में पहुंचते हैं और पूरे दिन ये वर्क करते हैं और शाम में ये अपने घरों को, घर को चले जाते हैं। टाउन्स को लेकर के वर्नियर ने क्या डिस्कस किया ये चीज़ हमने कवर करी है, बट कुछ रियलिटी पर भी बात कर लेते हैं। देखिए सेवनटीन सेंचुरी में क्या था कि इंडिया की जो 15% आबादी है ये टाउन्स में रहती थी। अब ये 15% एक बहुत बड़ा नंबर है उस टाइम के हिसाब से अगर हम देखें तो, और ये इवन जो वेस्टर्न यूरोप है इसके अर्बन पॉपुलेशन के प्रोपोर्शन से भी ज़्यादा है। और इवन बर्नियर ने डिस्क्राइब किया था मुगल सिटीज़ को कैंप टाउन्स के रूप में। इसका मतलब ये था कि वैसे टाउन्स जो that owed their existence and dependent for their survival on the imperial camp, जो इंपीरियल कैंप के आधार पर सर्वाइव करते हैं। और इसके बाद बर्नियर का यह भी कहना था कि ये एग्जिस्टेंस में तब आते हैं जब इंपीरियल कोर्ट मूव कर जाते हैं और डिक्लाइन करते हैं बहुत ही तेज़ी से। अगर लैंड ओनरशिप की बात करें तो बर्नियर ने एक बहुत ही सिंप्लीफाइड पिक्चर दिया है। उनका ये कहना था कि सभी तरीके के टाउन्स हैं। एक वैसे टाउन जिनमें मैन्युफैक्चरिंग एक्टिविटी ज़्यादा हो ज़्यादा हो रहे थे वो मैन्युफैक्चरिंग टाउन कहलाए, या ट्रेडिंग टाउन जहाँ व्यापार काफ़ी ज़्यादा होता था, पोर्ट टाउन्स वगैरह थे, सेक्रेड सेंटर भी थे, पिलग्रिमेज टाउन्स भी थे। और ये जो एग्जिस्टेंस है ये दिखाती हैं कि काफ़ी ज़्यादा मर्चेंट कम्युनिटीज़ की प्रॉस्पेरिटी हो रही थी। और मर्चेंट्स का स्ट्रॉन्ग कम्युनिटी या किन टाइप जिसको कहते हैं ये काफ़ी ज़्यादा होता था। और इनके अपने कास्ट कम ऑक्यूपेशनल बॉडीज़ होती थी। जैसे वेस्टर्न इंडिया में अगर हम बात करें तो ये जो ग्रुप है ये महाजन कहलाते थे और इनके जो चीफ हैं ये सेठ कहलाते थे। अर्बन सेंटर की अगर हम बात करें, जैसे अहमदाबाद की अगर हम बात करें तो जो महाजन है इन्हें कलेक्टिवली रिप्रेजेंट किया जाता था chief of the merchant community, जिन्हें नगर सेठ कहा जाता था। तो ध्यान रखिएगा, कीवर्ड्स पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं और ऐसे सवाल पहले भी पूछे गए हैं। और इसके बाद अन्य अर्बन ग्रुप की बात करें तो इनमें प्रोफेशनल क्लासेस थी। जैसे अगर हम फिजिशियन की बात करें तो हकीम या वैद्य हो गए, टीचर थे, लॉयर वगैरह थे, पेंटर थे, आर्किटेक्ट थे। तो हर तरीके से जो भी प्रोफेशनल क्लासेस हैं ये भी अर्बन ग्रुप ऑफ सेंटर के रूप में देखने को मिलते थे।
अब कुछ जो प्रोफेशनल है ये तो डिपेंड करते थे इंपीरियल पेट्रोनेज पर। इंपीरियल पेट्रोनेज का क्या मतलब है, जैसे मान लीजिए मुगल दरबार की ही एग्जांपल हम ले तो काफ़ी सारे म्यूजिशियन का मुगल दरबार में वर्क हुआ या पेंटर वगैरह का, तो ये इनको तो पेट्रोनेज था किंग्स का, लेकिन काफ़ी सारे जो अन्य प्रोफेशनल हैं ये अपना जीवन अन्य पेट्रोन्स के आधार पर या जैसे still other serves ordinary people in crowded market और बाजार, यानी अन्य अन्य तरीकों से भी ये अपना जीवन यापन करते थे। ना ये हमारा लास्ट सेक्शन है इस चैप्टर का, women slaves sati and labourers. तो देखिए जो ट्रेवलर्स हैं इन्होंने अपने अकाउंट्स में कई तरह की बातों का जिक्र किया है, जिसमें स्लेव, सती और लेबरर पर भी बात की गई है। तो अगर हम देखें सोशल इनइक्वलिटीज़ को, तो बहुत सारे जो ट्रेवलर्स हैं इन, इन्होंने स्लेव्स पर भी डिस्कशन किया है। और जैसे अगर हम स्लेव्स की ही बात करें तो इन्हें ओपनली सोल्ड किया जाता था मार्केट में किसी अन्य कमोडिटी की तरह। और ये अगर मेडिवल इंडिया में देखें तो ये एक कॉमन प्रैक्टिस थी। इबन बतूता की अगर हम बात करें तो इबन बतूता जब सिंध पहुँचते हैं तो ये घोड़े भी खरीदते हैं, केमल्स भी खरीदते हैं और स्लेव्स को भी परचेज करते हैं। क्यों? ताकि ये गिफ्ट कर सके सुल्तान मोहम्मद बिन तुगलक को। और जब ये मुल्तान पहुँचते हैं, देखिए ये जो इंपॉर्टेंट जगह हैं हिस्ट्री में, मुल्तान की अगर हम बात कर लें या सिंध की बात कर लें तो इनके लोकेशन आपके माइंड में एटलीस्ट आपको पता होना चाहिए कि कहाँ है ये, बिकॉज ये काफ़ी मैटर करता है। तो जब ये मुल्तान पहुँचते हैं तो ये प्रेजेंट करते हैं गवर्नर को क्या कि स्लेव ही देते हैं, हॉर्स देते हैं, और इसके साथ में रेजिन्स और आलमंड्स भी देते हैं। अब मोहम्मद बिन तुगलक इन्फॉर्म करते हैं इब्न बतूता को और ये काफ़ी खुश होते हैं। और इसके बाद इन्हें दिया जाता है हंड्रेड थाउजेंड टंकाज यानी कॉइन्स और दो दो हज़ार यानी टू थाउजेंड स्लेव्स दिए जाते हैं। और ये इब्न बतूता के पुस्तकों से पता चलता है कि काफ़ी सारा डिफ्रेंसिएशन भी था स्लेव्स के बीच। जैसे कुछ जो फीमेल स्लेव हैं ये तो सुल्तान की सर्विस में होती थी और इन्हें म्यूज़िक और डांस की काफ़ी अच्छी समझ होती थी। और इब्न बतूता ने इनफैक्ट यह भी लिखा है कि जब सुल्तान के सिस्टर की वेडिंग हो रही थी तब इन्होंने इनके परफॉर्मेंस को काफ़ी इंजॉय किया। फीमेल स्लेव भी एम्प्लॉय किए जाते थे ताकि जो नोबल्स हैं इन पर नज़र रखी जा सके। बर्नियर ने सती पर भी काफ़ी डिस्कशन किया है और देखिए एक बात इन्होंने कही है कि कुछ जो वुमेन्स हैं ये तो डेथ को इम्प्रेस करती थी और कुछ को फोर्स किया जाता था डेथ के लिए। तो सोर्स 15 की हम बात करते हैं, स्लेव वुमेन पर डिस्कस किया इब्न बतूता ने और इब्न बतूता ने बताया है कि किस तरीके से ये एम्पेरर की हैबिट थी कि वो अपने स्लेव्स के थ्रू स्पाइंग करवाएं यानी जासूसी करवाएं नोबल्स पर। इसके बाद अगर हम सोर्स 16 की बात करें तो ये एक काफ़ी मार्मिक है यानी काफ़ी हृदय स्पर्शी डिस्क्रिप्शन है बर्नियर के द्वारा दिया गया है, जिसमें चाइल्ड सती पर बात की गई है। और ये पूरी इन्होंने लिखी है किस तरीके से ये लाहौर में देखते हैं काफ़ी ब्यूटीफुल यंग विडो को सेक्रीफाइस होते हुए, और जो 12 साल की उम्र की होगी लगभग, और काफ़ी अच्छे तरीके से इन्होंने लिखा है, मतलब काफ़ी दुखद कहानी इनके द्वारा लिखी गई है।
The poor little creature appeared more dead than alive when she approached the dreadful pit. The agony of her mind cannot be described. She trembled and wept bitterly. But three or four of the Brahmins, assisted by an old woman who held her under the arm, forced the unwilling victim towards the fatal spot, seated her on the wood, tied her hand and feet, lest she should run away, and in that situation the innocent creature was burnt alive. I found it difficult to repress my feelings and to prevent their bursting forth into clamorous and unavailing rage. तो इस तरीके से इन्होंने अपने आँखों देखी दास्तां को व्यक्त किया है। और ये चीज़ देखिए, अगर आप सती के बारे में डिस्कस करें अगर हम, तो जैसा कि हमें पता है, ये अगर हम जैसे बर्नियर की ही बात करें तो ये तो काफ़ी पहले खैर इन्होंने लिखा है, बट दो तीन सौ चार सौ सालों के बाद तक भी एग्जिस्ट करती हैं। और इवन हम एटीन ट्वेंटीज़ या थर्टीज़ के दशक में भी देखते हैं कि काफ़ी सारे इंस्टेंसेस देखने को मिलते हैं सती के। हालांकि देखिए वुमेन का जो जीवन है उस टाइम पे अगर हम देखें तो बिसाइड्स द प्रैक्टिस ऑफ सती के अलावा भी अन्य चीज़ों के अराउंड भी रिवॉल्व करता है। जैसे उनका जो लेबर है इसका काफ़ी महत्व था, एग्रीकल्चर नॉन एग्रीकल्चर दोनों ही प्रोडक्शन में अगर हम देखें तो। इसके अलावा मर्चेंट फैमिली से जो वुमेन थी इन्होंने कमर्शियल एक्टिविटीज़ में भी पार्टिसिपेट किया और कुछ कई बार तो इन्होंने जो मर्चेंटाइल डिस्प्यूट्स होते थे इनमें भी भाग लिया। तो इस तरीके से आप कह सकते हैं कि केवल प्राइवेट प्राइवेट स्पेस जो होते थे होम के, केवल यहीं तक सीमित नहीं थी महिलाएं, बल्कि अन्य क्षेत्रों में भी इनका काफ़ी अहम योगदान देखने को मिला। दोस्तों लास्ट में ये एक टाइमलाइन है जो कि काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है, यहाँ से भी काफ़ी सारे सवाल देखने को मिले हैं। तो ये टेंथ से लेकर अलेवेंथ सेंचुरी के बीच ट्रेवलर्स के बारे में बताया गया है और इसमें नाम आता है मोहम्मद इब्न अहमद अबू रेहान अल बरूनी। तो अल बरूनी के बारे में हमने पढ़ा है ऑलरेडी। इसके बाद थर्टीन सेंचुरी की बात करें तो मार्को पोलो इटली से आते हैं, यानी वेनेटियन होते हैं। और फोर्टीन सेंचुरी की बात करें तो इब्न बतूता मोरक्को से तेरह सौ तैंतीस चौंतीस के बीच, राइट, ये भारत पहुंचते हैं। और इसके बाद फिफ्टीन सेंचुरी में अब्दुल रजाक समरकंदी पर हमने बात की और यहाँ से निकितीन, ये सब ट्रेवलर्स मैंने ऑलरेडी डिस्कस किया है, आप हिस्ट्री प्लेलिस्ट से चेक कर लें बिकॉज इन पे भी सवाल काफ़ी सारे पूछे गए हैं। इसके बाद सिक्सटीन सेंचुरी में बारबोजा है और सैदी अली रईस हैं, मोन्सरेट, ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है बिकॉज ये अकबर के दरबार में आते हैं और अकबर के दरबार में बहुत ज़्यादा यात्री नहीं है बट जो हैं वो इंपॉर्टेंट है। सेवनटीन सेंचुरी की बात करें तो मोहम्मद महमूद वली बल्खी हैं, पीटर मुंडी, ये भी इंपॉर्टेंट है, पूछा भी गया एग्जाम्स में। ट्रेवर्नियर पर तो हमने डिटेल में डिस्कस किया था, ये हीरे के व्यापारी थे, जेम मर्चेंट। बर्नियर पेशे से डॉक्टर थे और काफ़ी कुछ इन्होंने लिखा है। लास्ट में तो हमने सारा बर्नियर का ही डिस्क्रिप्शन डिस्कस किया। नाउ अगर आप सिविल सर्विसेज मेंस के लिए आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो ये सवाल भी एक बढ़िया आधार तय कर सकते हैं, आप इनकी प्रैक्टिस कर सकते हैं। सौ से डेढ़ सौ शब्दों में आपको लिखना है। तो किताबुल हिंद पर हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया है, तो इससे संबंधित आपको जो भी फैक्ट्स ध्यान में आ रहे हैं इन्हें अच्छे से प्रॉपर तरीके से अरेंज करके लिखें। और इसके बाद अगला सवाल क्या है कि कंपेयर करना है और अंतर भी बताना है आपको किस तरीके से इब्न बतूता और बर्नियर ने अपने अकाउंट्स में लिखा है और उनके डिफरेंसेस भी आपको डिस्कस करने हैं।
तीसरा आपको बताना है अर्बन सेंटर की पिक्चर को डिस्कस करना है जो कि बर्नियर के अकाउंट से हमें देखने को मिलता है। चौथा ये कि इब्न बतूता के द्वारा जो स्लेवरी के एविडेंस को बताया गया इसे एनालाइज करिए। और पांचवा सवाल ये है कि जो प्रैक्टिस ऑफ सती के एलिमेंट्स देखने को मिलते हैं जिन्होंने बर्नियर का ध्यान आकर्षित किया, इनमें कौन-कौन से तत्व शामिल थे। ये सवाल तो और भी अच्छे हैं बिकॉज इसमें आपको ऐसे लिखना है ढाई सौ से तीन सौ शब्दों में। सो थीम फाइव में इतना ही था, काफ़ी सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी, एक लंबा चैप्टर हो जाता है ये, बट बहुत ज़्यादा थीम्स यानी बहुत ज़्यादा चैप्टर्स नहीं है, तो इस वजह से ये काफ़ी लंबा चौड़ा देखने को मिलता है एक एक चैप्टर। इसके बाद हमारा अगला जो थीम है यानी अगला जो चैप्टर है ये है भक्ति सूफी ट्रेडिशन के ऊपर। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये चैप्टर और हर साल आपको यूपीएससी के किसी न किसी एग्जाम में इस चैप्टर से सवाल देखने को मिलते हैं। सो, मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। उम्मीद है आपको इस सीरीज़ से हेल्प मिल रही होगी। आपने राय अथवा विचार कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद। जय हिंद।